हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको अस्तर ब्लाउज की सिलाई करना बताऊंगी। इस blouse की कटिंग की वीडियो मैंने डाल दी है, आप प्लेलिस्ट पे जाके इस blouse की कटिंग की वीडियो देख सकते हैं। चलिए फिर मैं आपको इस blouse की सिलाई करना सिखाती हूँ। फ्रेंड्स, ये blouse का पीछे का पल्ला है। पहले मैं पीछे का पल्ला तैयार करूंगी, फिर उसके बाद आगे का पल्ला तैयार करूंगी। इस पल्ले में मैंने वी गले की कटिंग की है, ये देखिए, और ये अस्तर है और ये नीचे जो है मेन फैब्रिक है। मैं आपको खोल के दिखा रही हूँ। ये देखिए, ये मेन फैब्रिक है और ये सीधा पल्ला है और ये इधर अस्तर में प्लेट पड़ा हुआ है सीधा, और जो प्लेट पड़ा हुआ है उसको इस प्रकार रखना है। रखने के बाद फिर नीचे सिलाई करनी है। इसमें ये इधर नीचे किनारे किनारे सिलाई करनी है। मैं आपको दिखा रही हूँ, सिलाई इधर से करनी है इसमें। ये देखिए, इधर किनारे किनारे इस प्रकार सिलाई करनी है इसमें। जैसे मैं सिलाई कर रही हूँ किनारे किनारे, इसी प्रकार सिलाई करनी है। मैंने सिलाई कर दी है। अब इसको सीधा किया जाएगा इस प्रकार। ये देखिए, सीधा कर दिया है मैंने। सीधा करने के बाद इसको इस प्रकार मोड़ा जाएगा। अब मोड़ने के बाद किनारे किनारे सिलाई की जाएगी इसमें। ये देखिए, सिलाई हो गई है। मैं इधर से भी दिखा रही हूँ, ये देखिए। अब सिलाई करने के बाद इसमें किनारे किनारे बड़ी सिलाई की जाएगी। ये कच्ची सिलाई होगी। अस्तर और मेन फैब्रिक को सेट करने के लिए ये सिलाई की जाती है। फिर उसके बाद पीछे के प्लेट की सिलाई की जाती है। ये मैं लंबी सिलाई कर रही हूँ। अस्तर और मेन फैब्रिक को बराबर से सेट करना है। सेट करने के बाद लंबी सिलाई करनी है। लंबी सिलाई मैंने कर ली है। अब मैं इसमें प्लेट डालूंगी। ये मैंने दोनों प्लेट डाल लिए हैं। अब ये जो कपड़ा किनारे किनारे बढ़ा हुआ है इसको कैंची से काट दिया जाएगा अस्तर के बराबर।
अब पीछे का पल्ला तैयार हो गया है। अब मैं आगे के पल्ले को तैयार करूँगी। ये आगे का पल्ला है, इसमें ये आर्म होल है और ये गला है। इधर ये सीधा पार्ट है और ये प्लेट पड़ी हुई है, देखिए। अब इसमें किनारे किनारे सिलाई की जाएगी। किनारे किनारे सिलाई करने के बाद जो कपड़ा बढ़ा रहेगा उसको काट दिया जाएगा। ये सिलाई कच्ची सिलाई की जाएगी। अस्तर को मेन फैब्रिक के ऊपर बराबर से सेट करना है। सेट करने के बाद कच्ची सिलाई चलानी है। कच्ची सिलाई करने के बाद देखिए जो कपड़ा बढ़ा हुआ है उसको मैं काट रही हूँ। ये देखिए कटिंग हो गई है। अब मैं इसमें प्लेट डालूंगी। सबसे पहले इसमें नीचे का प्लेट डाला जाएगा। कपड़े को इस प्रकार फोल्ड करना है। फोल्ड करने के बाद पौना इंच सिलाई लेते हुए तिरछी सिलाई करनी है। इसमें दोनों पल्लों में मैं प्लेट डाल रही हूँ। ये देखिए नीचे का प्लेट है। अब इधर का प्लेट डाला जाएगा। ये मैं आपको दिखा रही हूँ, इसी प्रकार प्लेट डालना है इसमें। नीचे का प्लेट पौना इंच सिलाई लेते हुए करना है और सब प्लेट थोड़ा थोड़ा सिलाई में लेते हुए करना है। अब ये बगल का प्लेट है। ये देखिए इतना सिलाई में लेना है इसमें। ये आर्म होल की तरफ वाला प्लेट है।
ये देखिए दोनों पल्लों में मैंने प्लेट डाल ली है, चारों प्लेट। अब मैं इसमें बेल्ट पट्टी लगाऊंगी। ये देखिए कितना सुंदर इसमें पफ बन के तैयार हुआ है। अब इधर बेल्ट पट्टी लगेगी। ये बेल्ट पट्टी है, इसमें मैंने किनारे किनारे लंबी सिलाई कर ली है। मैं आपको इधर से दिखा रही हूँ। ये देखिए जो कपड़ा बढ़ा रहेगा वो नीचे से बढ़ाना है। ये मैंने नीचे से कपड़ा बढ़ाकर सिलाई की है। अब इस कपड़े को इस प्रकार सेट करना है, फिर जो कपड़ा बढ़ा रहेगा उसको बाद में कैंची से काट दिया जाएगा बराबर से। इस प्रकार रखना है। ये पट्टी थोड़ी सी बढ़ाकर रखनी है इसमें। ये देखिए मैंने बढ़ाई है इतनी, बढ़ाने के बाद इसमें सिलाई की जाएगी। मैं एक बार फिर दिखा रही हूँ आपको, देखिए इस प्रकार इसमें सिलाई की जाएगी। ये सिलाई हो गई है। अब इसको इस प्रकार सीधा करना है। सीधा करने के बाद बेल्ट पट्टी के ऊपर किनारे किनारे एक सिलाई डालनी है। ये सिलाई हो गई है। दूसरा पल्ला भी इसी प्रकार तैयार करना है। तैयार करने के बाद ये जो कपड़ा बढ़ा हुआ है इसको काट दिया जाएगा। ये कपड़ा साइड में बढ़ा होना चाहिए। ये बटन पट्टी की तरफ वाला कपड़ा है, इसको भी मैं काट दे रही हूँ। अब इधर मैं हुक पट्टी लगाऊंगी। ये देखिए हुक पट्टी है, इसकी चौड़ाई मैंने दो इंच रखी है। अब इधर इस प्रकार सिलाई की जाएगी। इस पट्टी को मैं राइट साइड में लगा रही हूँ। अब इस पट्टी को इस प्रकार सीधा करना है। सीधा करने के बाद इस पट्टी के ऊपर सिलाई कर रही हूँ। ये सिलाई हो गई है। अब इस पट्टी को मैं पूरा मोड़ूंगी इस प्रकार। फिर एक बार फिर मैं मोड़ रही हूँ अंदर से। मोड़ने के बाद मैं किनारे किनारे इसमें सिलाई करूँगी।
ये हुक पट्टी है, एक सिलाई इसमें और किनारे किनारे की जाएगी, इसमें हुक लगाया जाएगा। ये हुक पट्टी लग गई है। अब मैं दूसरे पल्ले में आई पट्टी लगाऊंगी। ये दूसरा पल्ला है। आई पट्टी के लिए मैंने ढाई इंच चौड़ी पट्टी काटी है। अब इसको इस प्रकार रखना है। ये देखिए, जैसे मैं रख रही हूँ ऐसे ही नीचे रखना है। रखने के बाद सिलाई करनी है। ये मैंने सिलाई कर दी है। अब इसको इस प्रकार सीधा करना है। सीधा करने के बाद इसको इस प्रकार फिर मोड़ा जाएगा। मोड़ने के बाद इस प्रकार फोल्ड करना है। ये देखिए, मैंने फोल्ड कर दिया है। अब इसमें किनारे किनारे सिलाई की जाएगी। अब इसमें एक सिलाई और थोड़ी दूर पे करनी है। ये पट्टी लेफ्ट साइड में लगती है। ये देखिए, पट्टी बन गई है। इसमें आई लगेगा। अब दोनों पल्लों को पीछे पल्ले में इस प्रकार सेट करना है। सेट करने के बाद कंधे की सिलाई की जाएगी। यहाँ ये इस प्रकार सिलाई की जाएगी। ये मैंने ज्वाइन कर लिया है। अब मैं गला बनाऊंगी। गला बनाने के बाद मैं बाजू जोड़ूंगी। सबसे पहले मैं गला बनाऊंगी। गले बनाने के लिए मैंने ये अस्तर का कपड़ा लिया है। इसको इस प्रकार खींच के देखना है। जिधर से तिरछा रहेगा उधर से और एक पट्टी काटी जाएगी। मैं इधर से इस प्रकार काट रही हूँ। अब मैं ये सवा इंच चौड़ी पट्टी काटूंगी। जितना छोटा बड़ा गला बनाना हो उसी हिसाब से पट्टी की लंबाई रखी जाएगी। ये मैंने इसमें चार पट्टी काटी हैं। अब मैं इसको ज्वाइंट करूंगी। पट्टी को इस प्रकार रखना है। रखने के बाद तिरछा इस प्रकार बराबर से काटना है। काटने के बाद इस प्रकार ज्वाइंट करना है। इसमें इस पट्टी को इस प्रकार रखना है। रखने के बाद सिलाई करनी है।
ये मैंने ज्वाइन कर लिया है, मैं आपको नाप के दिखा रही हूँ। ये देखिए सवा इंच है ये। अब इसको इस प्रकार मोड़ा जाएगा। मोड़ने के बाद एक बार फिर इसको फोल्ड किया जाएगा इस प्रकार। अब गले के ऊपर इस प्रकार रखना है, इसमें बिल्कुल भी खींचना नहीं है पट्टी को। पट्टी में बिल्कुल भी खिंचाव नहीं लाना है। अगर पट्टी में खिंचाव आता है तो blouse के गले में सिकुड़न आ जाएगी। बराबर से पट्टी रखनी है, रखने के बाद इसमें सिलाई करनी है। पट्टी को blouse के ऊपर ढीला करके रखना है, बिल्कुल भी पट्टी को खींचना नहीं है। इस blouse में बैक साइड में वी गला है। वी गले की सिलाई इस प्रकार की जाएगी, मैं आपको दिखा रही हूँ। ये देखिए, ये पट्टी है, इधर वी गला बना हुआ है। अब इस पट्टी को इस प्रकार मोड़ना है। इस पट्टी को इस प्रकार मोड़ना है जिससे इसमें वी शेप आ जाए। ये देखिए, पट्टी में वी शेप आ गया है। अब इसमें किनारे किनारे सिलाई करनी है। ये देखिए, इसमें वी शेप आया है। जहाँ गले में गोल शेप किया जाता है वहाँ पट्टी को बिल्कुल भी खींचना नहीं है। पट्टी लग गई है। ये देखिए, ये पीछे का गला है, इसमें थोड़ा सा कट का निशान लगाना है। ये कट का निशान सिलाई के अंदर होना चाहिए। ये देखिए, सिलाई बिल्कुल भी कटनी नहीं चाहिए। अब पट्टी को इस प्रकार करना है सीधे सीधे करने के बाद इसमें किनारे किनारे पट्टी के ऊपर सिलाई चलानी है।
ये सिलाई अस्तर वाले कपड़े पे पड़नी चाहिए। ये देखिए किनारे किनारे पूरी सिलाई कर ली है मैंने। अब इस पट्टी को अंदर मोड़ा जाएगा। ये इस प्रकार मोड़ना है। ये मोड़कर इसमें कच्ची सिलाई की जाएगी। ये मैं कच्ची सिलाई कर रही हूँ। बाद में मैं इसमें तुरपन करूँगी। तुरपन करने के बाद ये कच्ची सिलाई निकाल दूँगी मैं। ये देखिए, ये वी गला का कॉर्नर है। इसको इस प्रकार मोड़ना है। मोड़ने के बाद इसमें सिलाई की जाएगी। मैं एक बार फिर दिखा रही हूँ आपको। ये देखिए, वी शेप बनाकर इसमें सिलाई की जाएगी। ये देखिए ये देखिए गला पूरा बन गया है कितना फिनिशिंग के साथ। इसी तरह ही आपको भी बनाना है अपने कपड़े में। ये देखिए मैं आपको दिखा रही हूँ, ये पीछे का वी गला है और ये आगे का गोल गला है। अब मैं बाजू तैयार करूँगी। ये बाजू है देखिए, ये मेन फैब्रिक है, ये मेन फैब्रिक का ये ये सीधा भाग है। इसको मैंने उल्टे तरफ से रखा हुआ है। उल्टी तरफ से रखने के बाद किनारे किनारे इसमें सिलाई चलाऊंगी मैं।
ये मैंने सिलाई कर ली है किनारे किनारे। सिलाई करने के बाद ये मैंने ऊपर से सिलाई की है। उसके बाद मैंने ये कच्ची सिलाई की है। अब मैं बाजू को आर्म होल में सेट करूँगी। बाजू को इस प्रकार रखना है। बाजू में आगे जो कटा पार्ट है, इधर ये कटा हुआ भाग है, इसको मैं आगे सेट करूँगी। दोनों बाजू को लगा के देखना है, जो कटा हुआ भाग है वो आगे रहेगा। फिर उसके बाद ये सेंटर पॉइंट है, ये देखिए सेंटर पॉइंट को इधर कंधे की तरफ इस प्रकार बीच में सेट करना है। सेट करने के बाद इस प्रकार नापना है। ये नापने के बाद जहाँ से बाजू सेट होती है वहीं से सेट करके सिलाई करनी है। अब इधर इस प्रकार मैं सिलाई करूँगी। दोनों बाजू को इसी प्रकार लगाना है। लगाने के बाद इसमें डबल सिलाई चलाई जाएगी। ये देखिए मैंने बाजू लगा ली है। अब मैं इसमें बगल में सिलाई करूँगी। ये यहाँ मोहरी नापनी है। मोहरी नापने के बाद इसमें सिलाई की जाएगी इस प्रकार। सिलाई करने के बाद इसको फिटिंग किया जाएगा। फिटिंग करने के बाद जो नीचे कपड़ा बढ़ा हुआ है उसको मोड़ा जाएगा। ये मोहरी नापी जाएगी और नीचे कमर नापी जाएगी। ये देखिए मैंने सिलाई कर ली है। इधर भी मैं दिखा रही हूँ आपको, दोनों साइड में मैंने सिलाई कर ली है। सिलाई करने के बाद फिटिंग भी मैंने कर ली है। आपको अपने नाप में नापना है, नापने के बाद फिटिंग करना है। अब ये नीचे का बढ़ा हुआ कपड़ा है, इसको इस प्रकार मोड़ा जाएगा। मोड़ने के बाद कच्ची सिलाई की जाएगी। कच्ची सिलाई करने के बाद इसमें तुरपन किया जाएगा। तुरपन करने के बाद कच्ची सिलाई निकाल दी जाएगी। अब blouse की सिलाई हो गई है। मैं आपको दिखा रही हूँ, ये देखिए कितना सुंदर blouse फिनिशिंग के साथ तैयार हुआ है।